जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं Rajesh Kumar physical education fiza के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो साथियों, आप सभी लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे, आप सभी लोगों का स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा होगा, आप सभी लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, आप लोगों को किस टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं, जिससे हम आगे नेक्स्ट उस टॉपिक पे लेकर के न्यू वीडियो आएँ। हम लोग दोस्तों अब तक 14 प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर चुके हैं। आज हम लोग प्रैक्टिस सेट 15 सॉल्व करेंगे, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए, जिससे मैं क्वेश्चन को एक्सप्लेन भी करता हूं और उसके साथ साथ ट्रिक भी बताता हूं जो एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल हो गए हमारे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सीरीज। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है। तो ये पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पाई जाती है, जिसको मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, के नाम से जाना जाता है। ए नेक में, बी क्रैनियल कैविटी में, सी पेल्विक कैविटी में, डी स्किन में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer, cranial cavity में ये पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा खेल का सिद्धांत थ्योरी नहीं है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा क्या है खेल का सिद्धांत नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, psychoanalytic theory, psychophysical theory, social context theory and cathartic theory. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer. Psycho physical theory कोई नहीं होती है, जबकि psychoanalytic theory, social content theory and cathartic, cathartic theory ये तीनों खेल के सिद्धांत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, भारत में खेल प्रशिक्षक को दिया जाने वाला उच्चतम पुरस्कार है। भारत में जो कोच होते हैं, प्रशिक्षक होते हैं, उनको सबसे उच्चतम पुरस्कार कौन सा दिया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा, द्रोणा, द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है, कोच को दिया जाता है, जिसकी शुरुआत 1985 में हुई। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, एसएआई के पदेन अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन पूछा जा रहा है एसएआई के पदेन, पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? भारत के राष्ट्रपति होते हैं, भारत के प्रधानमंत्री, खेल एवं युवा संबंधित केंद्रीय मंत्री एंड महानिदेशक। बार बार एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है और कभी-कभी बोर्ड भारत के प्रधानमंत्री मानता है और कभी-कभी खेल एवं युवा संबंधी केंद्रीय मंत्री मानता है। ये क्वेश्चन बहुत ही कंफ्यूजन वाला है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा friends, option C is a right answer होगा, खेल एवं युवा संबंधित केंद्रीय मंत्री होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। एसएआई का फुल फॉर्म क्या होता है? स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया होता है, साइन जिसको बोलते हैं हम लोग क्या, SAI, sport authority of India. ये इस्टेब्लिश कब हुआ है? 1984 में ये इस्टेब्लिश हुआ है SAI. Okay friends, next question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। वाईएमसीए क्लब, बाल स्काउट, बालिका गाइड्स किस अभिकरण के अंतर्गत आते हैं? क्वेश्चन पूछा जा रहा है जो वाईएमसीए है, क्लब है, जो बालक स्काउट है, बालिका गाइड्स है, किस अभिकरण के अंतर्गत आते हैं ये सब? तो शासकीय के अंदर आते हैं कि स्वयंसेवी या निजी या इनमें से कोई नहीं। तो ये सब प्राइवेट संस्थान हैं जो आते हैं, ये स्वयंसेवी हैं जो खुद के द्वारा चलाए जाते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। कौन सा आसन सारे योगासन करने के अंत में किया जाता है? वह कौन सा योगासन है जो सारे आसनों को क्या किया जाता है, बाद में किया जाता है, अंत में करने के बाद। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, जो शवासन होता है ये सबसे लास्ट में किया जाता है। शव आसन, शव मतलब होना मर जाना एक तरीके से, और आसन जैस अस्त जिस कंडीशन में हैं हम, जैसे हैं, जिस तरीके से उस तरह से हमें जैसे रिलैक्स मिल रहा है वैसे हमें हो जाना है, मर जाना है, एक तरीके से समझ जाना, उसी कहा जाता है शवासन। बहुत रिलैक्सेसिव योगासन है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है UPTGT में, अनदर एग्जाम में। सभी क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए हैं। डबल नेशनल कार्यनीति किस खेल से संबंधित है? तो A hockey, B athletics, C कुश्ती, डी खो खो। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो डबल नेशनल जो शब्द है यह कुश्ती से संबंधित है फ्रेंड्स। खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समक्ष आयोजित किए गए, प्राचीन समय में जो ओलंपिक खेल होते थे वो लॉर्ड अपोलो के समक्ष आयोजित किए जाते थे। कौन से खेल उस समय आयोजित किए जाते जो प्राचीन समय में? तो लॉर्ड अपोलो के समय जो खेल आयोजित किए जाते थे वो इस्थीमियन खेल थे, वो लॉर्ड अपोलो के सामने समक्ष प्रदर्शित किए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, हाई जंप के लिए लैंडिंग एरिया है, जो हमारा हाई जंप होता है उसके लिए लैंडिंग एरिया कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा friends five into three metre right answer होगा। जैसा कि देख सकते हैं आप सभी लोग दोस्तों, हाई जंप का जो मेजरमेंट होता है ये दिया गया है इसमें, ये फेडरेशन की बुक है, रूल बुक, उसमें दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइव इंटू थ्री मीटर यहाँ पे दिया गया है। ओके, मैं ऐसा करता हूँ कि इस फिगर से बहुत सारी चीज़ें आप लोग समझ जाएंगे। जो एग्जाम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अक्सर ये पूछा जाता है इसकी हाइट जो क्रॉस बार होता है वो पूछा जाता है, हाइट पूछी जाती है, हाइट कितनी होती है इसकी। ओके, तो सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स। निम्न में से कौन सी खेलने की सतह नहीं है, पूछा गया question. Poligras, astroturf, cyvax and teraflex. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, जो ये साइवैक्स होता है ये खेलने की कोई सरफेस नहीं होता है, बाकी पॉलीग्रास ये भी सरफेस होता है, एस्ट्रोटर्फ भी होता है और टेराफ्लेक्स भी होता है। ये सब खेलने के सरफेस हैं फ्रेंड्स। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। जिम्नास्टिक खेल में पामेल हार्स के उपकरण में दो पामेल्स के बीच की दूरी क्या होती है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जो जिम्नास्टिक होता है पामेल हार्स, क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम, चार इवेंट दिए रहते हैं उसमें से पूछा जाता है कौन सा इसमें महिलाओं का खेल नहीं है। तो पामेल हार्स जो होता है ये महिलाओं का खेल नहीं होता है, ये पुरुषों का होता है पामेल हार्स। तो इसको ये क्वेश्चन जो पूछ रहा है, जिम्नास्टिक खेल में पामेल हार्स के उपकरण में दो पामेल्स के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा। कम से कम लेस देन फोर्टी सेंटीमीटर और ज़्यादा से ज़्यादा क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन फिफ्टी सेंटीमीटर से अधिक नहीं होना चाहिए दो पामेल हार्स के बीच की दूरी। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। हठ प्रदीपिका के अनुसार गुल्म रोग में कौन सा आसन लाभकारी है? जो हठ प्रदीपिका होती है उसमें गुल्म रोग में कौन सा आसन क्या होता है, लाभकारी है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, जो मयूरासन होता है ये उससे कोई, उससे लाभ होता है बहुत ज़्यादा गुल्म रोग में, हठ प्रदीपिका के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स।
शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है क्या है? यह सकारात्मक सोच के लिए सहायक है, यह भाईचारा बढ़ाने में सहायक है, यह अमीर जीवन बिताने में सहायक है, यह गुणात्मक जीवन बिताने के लिए सहायक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ना, option D is a right answer होगा। यह गुणात्मक जीवन बिताने के लिए होती है और हेल्पफुल होती है, सहायक है। शारीरिक स्वास्थ्य क्यों महत्वपूर्ण है? ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ऐसा कार्य जिसमें वह कार्य करने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा से कम मात्रा में शरीर ऑक्सीजन की आपूर्ति कर सकता है। अक्सर क्वेश्चन एग्जाम में घुमा देता है, तो क्वेश्चन को हमें फिर से अगेन रिपीट करना है। तो एक बार और हम रिपीट करते हैं। ऐसा कार्य, ऐसा कोई कार्य करें जिसमें वह कार्य करने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा से कम मात्रा में शरीर ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है। किस रूप में करता है? तो वो करता है एरोबिक। एरोबिक मतलब होगा अवायविक कार्य। ओके, सॉरी एनारोबिक होगा, एनारोबिक, ठीक है, अवायविक कार्य। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, निम्न में से किस शहर में राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है? तो वह कौन सा ऐसे सिटीज़ है जिसमें क्या बोलते हैं राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा। यहाँ पे कोई स्पोर्ट ट्रेनिंग का सेंटर नहीं है। बाकी कलकत्ता में भी है, बेंगलोर में भी है और पटियाला में भी है फ्रेंड्स। फास्बरी फ्लॉप शब्द किस एथलेटिक स्पर्धा से जुड़ा है? जो फास्बरी फ्लॉप जो शब्द है ये किस इवेंट से जुड़ा है? तो ये जुड़ा है फ्रेंड्स हाई जंप से जुड़ा हुआ है। बाकी हम बता दें हाई जंप के बारे में थोड़ा सा कौन-कौन सी वो स्टाइल होती हैं। तो जो सीजर्स स्टाइल होती है कौन सी, सी कुल चार टाइप से होती है। एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ऊंची कूद कितने प्रकार से की जाती है, तो कुल चार टाइप से होती है। जो सीजर्स, सीजर शैली है यह इसको डेवलप किया है माइक स्वीनी द्वारा विकसित किया गया। किसके द्वारा? सीजर शैली को माइक स्वीनी द्वारा विकसित किया गया। और जो वेस्टर्न रोल है, वेस्टर्न रोल ये किया है जॉर्ज होराइन द्वारा, इन्होंने डेवलप किया है। किन, किन्होंने? जॉर्ज होराइन के द्वारा डेवलपमेंट किया गया। और तीसरी जो है स्ट्रेडल, स्ट्रेडल जो रोल होता है इसको डेवलपमेंट किया है डेव अल ब्रिटन, अल ब्रिटन के द्वारा इसको डेवलपमेंट किया गया। और जो लास्ट है फास्बरी फ्लॉप, फास्बरी फ्लॉप इसको किया है डिक फास्बरी ने। किसने? डिक फास्बरी ने किया है। ओके फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अधिक समय तक या अधिक व्यायाम करने से असुविधा या कम हुई क्षमता को कहते हैं। क्वेश्चन को एक बार फिर से हम लोग कर, रिपीट करते हैं। अधिक समय तक या अधिक व्यायाम करने से असुविधा या कम हुई क्षमता को कहते हैं। क्या कहते हैं? ए जकड़, बी शोध, सी गहरी थकान, डी थकावट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा उसको हम लोग कहते हैं बहुत ही गहरी थकान कहते हैं फ्रेंड्स। ओके, थकान क्या होता है? फटीग। कठोर परिश्रम क्रिया करने के उपरांत जब शरीर में आलस्य का अनुभव होने लगे तो उसे क्या कहा जाता है? थकान कहा जाता है। व्यक्ति के पेशी प्रदर्शन में आई थका आई गिरावट थकान को क्या करती है? प्रदर्शित करती है। यह सक्षमता यह सक्षमता पूर्वक पेशियों के कार्य करने की असमर्थता एक अस्थायी अवस्था है। मतलब एक ऐसी फेज है, कुछ देर बाद ये जो थकान होती है क्या होती है? ये फिनिश हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। Next question friends, next question की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हम लोग देख लेते हैं सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ क्या करना है? सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट दी गई है और ये सूची सेकंड दी गई, जिसमें क्या क्या बोलते हैं, बाइसेप्स ट्राइसेप्स दिया गया है और किसका सिरा लंबा होता है और किसका सिरा छोटा होता है उसके बारे में हमें जानना है। और ये जो कहाँ पे ये किस जो हमारी बोन्स होती हैं और मसल्स होती हैं कहाँ पे वो किससे मेल करती हैं, कहाँ पे होती हैं, तो उसके बारे में दिया गया, हम लोग उसको मिला लेते हैं। तो इसको मिला लेते हैं। फर्स्ट वाला बाइसेप्स का जो लंबा सिरा होता है ये कहाँ पे होता है? ये होता है सुपर सुपरंगिनाइड ट्यूबरिकल के पास होता है। फिर उसके बाद मिला लेते हैं बाइसेप्स का जो छोटा सिरा होता है ये कहाँ पे होता है? तो ये होता है कोराकोइड प्रोसेस ऑफ स्केपुला के पास होता है। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं थर्ड, ट्राइसेप्स का जो लंबा सिरा होता है ये ये कहाँ पे होता है? ये होता है इंफ्राग्लेनाइड ट्यूबरिकल ऑफ स्केपुला के पास होता है। फिर जो लास्ट है ये ट्राइसेप्स का छोटा सिरा कहाँ पे होता है? तो ये होता है पोस्टीरियर ह्यूमरस के पास होता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
प्रतियोगिता के प्रकार हैं, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्रतियोगिता के प्रकार कौन-कौन से होते हैं? नॉकआउट टूर्नामेंट, चैलेंज टूर्नामेंट और लीग टूर्नामेंट। ये क्या है? ये सभी हमारे प्रतियोगिता के प्रकार हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ट्रायथलॉन बहुखेलकूद प्रतिस्पर्धात्मक मल्टी डिसिप्लिनरी चुनौती है और ओलंपिक की एक एकल स्पर्धा में शामिल होता है। जो ट्रायथलॉन होता है उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, तो देख लेते हैं इसको क्या-क्या होता है। तैराकी होती है, साइकिलिंग होती है और दौड़ होती है। तो ये जो होती है तैराकी कितने किलोमीटर की होती है और साइकिलिंग कितने किलोमीटर की होती है और दौड़ कितने किलोमीटर की होती है। तो जो ट्रायथलॉन होता है, ट्रायथलॉन में क्या होता है, डेढ़ किलोमीटर की तैराकी होती है और 40 किलोमीटर की साइकिलिंग होती है और 10 किलोमीटर की क्या होती है, दौड़ होती है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ज़रूर राइट डाउन करिए। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कबड्डी खेल में बैक लाइन और बोनस लाइन के बीच की दूरी कितनी होती है? जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसे ये है हमारा कबड्डी का कोर्ट है, तो जो बैक लाइन होती है, ये बैक लाइन और ये बोनस लाइन, इसके बीच की दूरी पूछी गई। तो इसके बीच की जो दूरी होती है फ्रेंड्स, ये होती है वन मीटर होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। जो कबड्डी की जो ये बोनस लाइन और बैक लाइन के बीच की जो डिस्टेंस होती है, पुरुष और महिला दोनों के लिए ही एक मीटर होती है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं होता है। जबकि जो मेजरमेंट होता है उसमें डिफरेंस होता है। पुरुषों का जो मेजरमेंट होता है ये होता है थर्टीन इंटू टेन मीटर होता है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है एक इसके लिए मेल के लिए, और फीमेल के लिए क्या होता है, जो फीमेल के लिए मेजरमेंट होता है यह बारह गुणे आठ मीटर होता है फ्रेंड्स। और जो सेंटर लाइन होती है, सेंटर, जैसे ये हमारी सेंटर लाइन है, सेंटर लाइन से और ये जो हमारी बक लाइन होती है, ये कौन सी लाइन होती है, ये बक लाइन होती है। इसके बीच की दूरी मेल्स की मैं बता रहा हूँ कितनी होती है, three point seven five metre होती है। ओके फ्रेंड्स, और जो महिलाओं की जो डिस्टेंस होती है सेंटर लाइन से बक लाइन के बीच की दूरी, ये होती है तीन मीटर होती है फ्रेंड्स। और जो बोनस लाइन से बैक लाइन के बीच की दूरी कितनी होती है, ये बोनस लाइन से बैक लाइन के बीच की दूरी कितनी होती है? तो ये मेल की होती है 1.75 मीटर होती है और जो महिलाओं की होती है वो होती है 2 मीटर होती है friends. Okay friends, next question की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस काल में प्राण और नाड़ियाँ चर्चा के महत्वपूर्ण विषय हैं और योग शब्द का प्रयोग तकनीकी अर्थ में किया गया है? तो ए वैदिक काल में, बी पौराणिक काल में, सी सूत्र काल में, डी उपनिषद काल में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा। उपनिषद काल में प्राण एवं नाड़ियाँ चर्चा के बहुत ही महत्वपूर्ण विषय रहे और योग शब्द का वर्णन तकनीकी अर्थ में किया गया था। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अष्टांग आर्य अष्टांगिक मार्ग किसकी देन है? तो जो आर्य अष्टांगिक मार्ग है ये देन है बुद्ध की देन है, बुद्ध जी की देन है। वो आर्य अष्टांगिक जो मार्ग होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ। अष्टांगिक मार्ग कौन-कौन होते हैं? पहला होता है सही दृश्य। क्या होता है? सही दृश्य। दूसरा होता है सही संकल्प। तीसरा होता है सही भाषण। चौथा होता है सही कार्रवाई। पांचवा होता है सही आजीविका, सही आजीविका। छठा होता है सही प्रयास। क्या होता है? सही प्रयास होना चाहिए। और सातवां होना चाहिए सचेतन। क्या होना चाहिए? सचेतन होना चाहिए सातवां। और आठवां लास्ट जो होना चाहिए वो सही एकाग्रता होना चाहिए। ये हमारे बुद्ध जी ने आर्य अष्टांगिक मार्ग दिए हैं। कितना सही दिया इन्होंने? सही दृश्य, सही संकल्प, सही भाषण, सही कार्रवाई, सही आजीविका, सही प्रयास, सही सचेतन, सही एकाग्रता। यही एक फिजिकल एजुकेशन टीचर भी सिखाता है हमेशा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नॉर्थ कारोलिया स्वास्थ्य परीक्षण में मदों के सही क्रम का पता लगाएं। वो कौन-कौन सा क्रम है जिसका हमें क्या करना है, उसको सही क्रम का हमें पता लाना है। 24 नंबर क्वेश्चन। तो फर्स्ट पे क्या होता है, नॉर्थ कारोलिया में स्वास्थ्य परीक्षण में टेस्ट में, तो फर्स्ट पे जो होता है फ्रेंड्स वो होता है सिटअप होता है। फर्स्ट पे क्या होता है, सिटअप होता है। ये सेकंड पे हमारा होता है साइड स्टेपिंग होता है, सेकंड पे साइड स्टेप स्टेपिंग होता है। थर्ड पे होता है स्टैंडिंग ब्रॉड जंप होता है।
और फोर्थ पे होता है ये पुलअप होता है। फोर्थ पे क्या होता है? पुलअप होता है। और फिर फिफ्थ पे होता है स्क्वेट थ्रस्ट होता है। फिफ्थ क्या होता है? स्क्वेट थ्रस्ट होता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer होगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। मानवमिति त्वचा परत ताप में मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस हिस्सों पर विचार किया जाता है? मानवमिति जो त्वचा होती है तो परत ताप में मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस हिस्सों पर विचार किया जाता है? ए असफल काद, बी अधिश्रोणी, सी उदर, डी जांघ, ई व त्रिशिरस्क। ओके, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन इसके सभी सही हैं, ए बी सी डी सभी सही हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer. इसमें असफल काद भी होता है, अधिश्रोणी भी होता है और उदर भी होता है और जांघ भी होता है मानवमिति त्वचा परत माप में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। इनमें से कौन राष्ट्रीय खेल संगठन व्यावसायिक खेल प्रोफेशनल का प्रतिनिधित्व करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कौन सी ऐसी जो फेडरेशन है जो राष्ट्रीय खेल संगठन व्यावसायिक खेल प्रोफेशनल स्पोर्ट्स का क्या करता है, वो प्रतिनिधित्व करता है। तो देख लेते हैं कौन कौन से फेडरेशन हैं। चार फेडरेशन दिए गए हैं, amateur athletic federation of India, board of control for cricket in India, volleyball federation of India and basketball federation of India. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, board of control for cricket in India, ये प्रोफेशनल स्पोर्ट्स को क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है, बीसीसीआई जिसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से क्या करना है, सुमेलित करना है। ये सूची दी गई है, शीतली, अग्निसार, उज्जयी और भस्त्रिका, और ये हमारे बॉडी के कुछ पार्ट दिए गए हैं और उनसे क्या करना है, कोरिलेट करना है एक दूसरे को। तो हम लोग मिला, शीतली का क्या काम होता है, जो शीतली का काम होता है ये सही प्यास का शमन करना होता है शीतली का। और जो अग्नि अग्निसार होता है, अग्निसार का काम क्या होता है, ये पाचन को बढ़ाना होता है। फिर उज्जयी का काम क्या होता है, उज्जयी का जो प्राणायाम होता है इसको क्या होता है, गले की सफाई करना होता है। और जो भस्त्रिका होती है ये योग में प्राणायाम तो इसको क्या करना होता है, ये साइनस की सफाई करनी होती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option C is a right answer होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करें और नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करें। सूची फर्स्ट दी गई है और फिर नीचे क्या दी गई, सूची सेकंड दी गई है। तो हमको इसको इससे क्या करना है, मिलान करना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे दिया गया डीप स्ट्रोक दिया है, एल्फराज दिया गया है, जॉस्टिलिंग दिया है, नीडिंग, फेसिंग मतलब मसाज और स्ट्रोक, ये सब सारी चीज़ें दी गई हैं। उसको हमें क्या करना है, कोरिलेट करना है एक दूसरे से। तो जो डीप स्ट्रोक होता है ये किससे होता है, ये मांसपेशी की लंबाई के साथ साथ अंगूठे के पैडल को घुमाकर किया जाता है, जो डीप स्ट्रोक होता है। फिर जो एल्फु एल्फुराज होता है ये क्या होता है, ये होता है हाथों और उंगलियों से किया जाता है, ये मसाज है। फिर जो जॉस्टलिंग है ये किस ये किससे हो किया कैसे होता है, किससे कोरिलेट करता है, ये मांसपेशी को इसके अस्थायी जोड़ पर पकड़ा जाता है और आगे पीछे की तरफ क्या किया जाता है, हिलाया जाता है। फिर नेक्स्ट है क्या, नीडिंग, ये भी मसाज से है। तो नीडिंग का काम क्या होता है, ये होता है मांसपेशियों को दोनों हाथों के अंगूठों और उंगलियों से क्या किया जाता है, पकड़ा जाता है और दबाया जाता है। और फिर लास्ट जो है ये फेनिंग है, ये किसको कोरिलेट करता है, ये मध्य बिंदु से मांसपेशी के किनारे की ओर गतिमान करता है फ्रेंड्स। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है option B is a right answer है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एथलेटिक्स में दौड़ शुरू करने के कितने प्रकार हैं। जो एथलेटिक्स हमारा इवेंट होता है उसमें दौड़ को स्टार्ट करने के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, तो दो प्रकार होते हैं इसके, एक स्टैंड एक सिटिंग स्टार्ट और एक standing start. Next question friends हम लोग देखते हैं, इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको समाहित करते हुए शारीरिक शिक्षा एक प्रतिभागी पाठ्यक्रम कार्यक्रम के रूप में अपने आप को पढ़ाई वाला वातावरण बनाने में दृढ़ता दिखाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से किसको समाहित करके करते हुए शारीरिक शिक्षा एक प्रतिभागी पाठ्यक्रम कार्य के रूप में अपने आप को पढ़ाई वाला वातावरण बनाने में दृढ़ता दिखाती है। चार ऑप्शन दिए गए हमारे, ज्ञान का विस्तार करके, बी इसके अपने वैज्ञानिक आधार को मजबूत बनाकर, सी सक्षम नेतृत्व का आधार बढ़ाकर, डी गति खेल स्वास्थ्य एवं दक्षता के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option friends option D is a right answer होगा।
तो दोस्तों ऐसी और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, हम आपको बता दें, क्या आप क्या आप लाइव टेस्ट देना चाहते हैं हर एक गेम का प्रत्येक दिन? तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें करके बताएं कि हाँ आप लाइव टेस्ट देना चाहते हैं। हर दिन एक गेम का एवरीडे टाइम आप लोग फिक्स करेंगे किस टाइम देना है टेस्ट। ओके फ्रेंड्स, तो ऐसी ऐसी और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको पहले मिले। फ्रेंड्स, तो दोस्तों thanks for watching, bye bye, best of luck.